आज हम देखेंगे example 1-x² divided by x अगर हमें इसका integration find करना हूँ अगर हमें integration find करना हूँ 1-x² divided by x का तो उसके लिए हमें ये उपर की जो value है 1-x² उसको सबसे पहले solve करना होगा तो वो कैसे करेंगे? तो इसके लिए हमें इसका factorization करना होगा तो ये factorization करने के लिए आपको पता ही होगा कि हम use करेंगे a-b² का तो a-b² का factorization क्या होगा? कि a²-2ab plus b² तो इसका use करके हम यहाँ पर factorization करेंगे तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? integration 1-x² का क्या होगा? यहाँ पर a की जगा 1 है और b की जगा x है तो a² सबसे पहले लिखना है तो यहाँ पर 1 है 1 का स्क्वेर क्या होगा? 1 minus यहाँ पर minus 2-a-b है तो सबसे पहले 2 लिख देंगे a is equal to क्या है? 1 है तो 2-1 जातो 1 ही हो जाएगा then है b तो b is equal to यहाँ पर क्या है? b की जगा पर x तो यहाँ पर क्या होगा? minus 2x अब last में लेना है plus b square तो यहाँ पर क्या है? x है तो यहाँ पर क्या होगा? plus x square तो 1-x square का factor addition क्या होगा? 1-2x plus x square अब divided में x है तो वो x लिख देंगे into dx यह लिख दिया अब आप लोग देखोगे तो यहाँ पर divided में सिर्फ x है तो हमें क्या करना है? सभी टम के divided में x लिख देंगे तो यहाँ पर होगा integration 1 divided by x minus 2x divided by x plus x square divided by x into dx यह लिख दिया अब जो भी solve होगा वो करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा? integration 1 divided by x ही रहेगा minus 2x divided by x तो x cancel हो जाएगा तो यहाँ पर मिलेगा minus 2 x square divided by x तो x की एक पावर यहाँ पर cancel हो जाएगी और x cancel हो जाएगा तो plus x into dx अब हम यहाँ से integration find करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा? integration 1 divided by x into dx स्यक्ड माइनस 2 है तो माइनस लिख देंगे integration 2 into dx plus integration x into dx यहाँ पर आप देखोगे तो 1 divided by x है उसका हम directly integration कर सकते हैं यहाँ पर 2 है 2 constant है तो constant को हम बहार दे लेंगे then integration find करेंगे और यहाँ पर x है तो सबसे पहले constant value बहार ले लेते हैं तो integration 1 divided by x into dx minus 2 constant है उसे बहार ले लेंगे तो 2 integration सिर्फ 2 ही था तो हम 1 लिख सकते हैं 1 into dx plus integration x into dx अब यहाँ से हम integration find करेंगे integration 1 divided by x into dx तो 1 upon x का integration क्या होगा log x अब यहाँ पर minus 2 है तो minus 2 लिख देंगे integration 1 into dx 1 का integration क्या होगा x तो यहाँ पर 2x हो जाएगा plus sign है plus लिख देंगे integration x है x का integration क्या होगा x में x की power 1 है उसकी 1 power add करेंगे तो क्या होगा 1 plus 1 divided by 1 plus 1 तो यहाँ पर क्या होगा x स्क्वेड दिवाइड बाइड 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 तो दें लास्ट में क्या लिखना है plus c तो यह हुआ आपका answer यह हमने किसका answer find किया कि integration 1 minus x स्क्वेड दिवाइड बाइड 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 एक्स उसी तरह अगर आपको यहाँ पर 1 plus x स्क्वेड भी दिया गया हो या फिर 1 minus x cube 1 plus x x cube तब भी आपको क्या करना है factorization करने के बाइड x को डिवाइड बे लेके integration find करना है समझने आया अब next example हम देखेंगे number 2 integration x square minus 49 divided by x minus 7 into dx यह हम example देखेंगे आप लोग देखोगे तो यहाँ पर क्या है x square minus 49 divided by x minus 7 समझने आया यह देखके आप लोग directly assume कर लेंगे कि यहाँ पर डिवाइड रूल यूज करना है मगर ऐसा नहीं करना है यहाँ पर आप देखोगे तो किया है x square minus 49 है मतलब यहाँ पर क्या है a square minus b square a square minus b square का factorization क्या होटा है पता है ना आप लोगों की a minus b and a plus b तो यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर x की power है 49 मतलब 7 की power स्थूर यहाँ पर क्या है x square minus 49 is equal to क्या होगा यहाँ पर x square minus 7 square तो उसका हम क्या लिख सकते है इस तम में उसको लिख सकते है कि a minus b and a plus b तो यहाँ पर a square मतलब x square है तो minus b square minus 7 square है तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते है a minus b मतलब x minus 7 a plus b मतलब x plus 7 तो हमें इसका use करेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर x minus 7 है वो cancel हो जाएगा then हम integration find करेंगे समथने आया तो directly अगर divided वाला कोई example हो तो आपको देखना है कि अगर कोई value cancel होती है या नहीं अगर value factorization करने के बाद cancel हो जाए तब हम directly cancel करके integration find कर सकते हैं तो यहाँ पर हम x square minus 49 की जगा पर क्या लिखेंगे x minus 7 x plus 7 तो यहाँ पर लिखेंगे is equal to integration x minus 7 x plus 7 divided by x minus 7 into dx अब x minus 7 डोनों cancel हो जाएंगे तो यहाँ पर क्या बचेंगे उप़र x plus 7 तो वहीं लिखेंगे integration x plus 7 into dx अब हम integration find करेंगे दोनों जगा पर integration का notation लगा देंगे कि summation x into dx प्लस यहाँ पर 7 constant है तो 7 को common ले लेंगे बहार integration 1 into dx तो यहाँ पर x का integration क्या होगा x की power 1 है उसमें 1 add करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा x square divided by 2 plus 7 है 7 लिख देंगे 1 into dx 1 का integration क्या होगा x then plus c लिखेंगे समझ में आया कैसे करना है यहाँ पर a square minus b square का form था कि x square minus 49 यहाँ पर और भी कुछ हो सकता है कि a cube minus b cube जैसे कि 1 minus 1 minus 8 या फिर हो सकता है x cube minus 8 तब भी आपको क्या करना है कि a cube minus b cube का factorization यूज करके यह solve करना है अगर यहाँ पर divided में value a minus b की d गई हो तब समझ में आया लेकिन अगर यहाँ पर divided की value थोड़ी change होई हो तब हमें division rule का use करना है ओके देन हम देख लेते हैं हम नमबर थ्री integration एक स्क्वेर प्लस एट डिवाइड वाइड वाइड एक्स प्लस तू इंटू दी एक्स तो यहाँ पर हम क्या करेंगे की सबसे पहले देखेंगे की कोई factorization निकलता है याने तो एक स्क्वेर प्लस एट किसी का form है है ना यहाँ पर तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं है या नहीं है नहीं है देखो यहाँ पर एक स्क्वेर है example नमबर थ्री integration एक स्क्वेर प्लस एट divided by x plus 2 into dx यहाँ पर आप देखोगे तो कोई भी factorization नहीं होगा तो अब इस example में हमें divided rule का use करना होगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे x square plus 8 को divided करेंगे x plus 2 से तो यहाँ पर लिखेंगे x square plus 2 sorry plus 8 उससे divided करेंगे x plus 2 से अब क्या करेंगे यहाँ पर सबसे पहली term कौन सी है x square है तो x square लिखेंगे then यहाँ पर first term कौन सी है diviser की x तो divided by x लेंगे x square divided by x हमें कितना मिलेगा x की एक power cancel होगी यह x cancel हो जाएगा तो हमें x मिलेगा तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे x x लिख दिया अब x plus 2 को x के साथ multiply करके यहाँ पर value put करनी है तो x into x क्या होगा x square plus 2 into x plus 2x यह हो गया अब important point कि यहाँ पर क्या करना है multiply करने के बार sign change करनी है अगर plus sign हो तो उसकी opposite sign minus लेनी है और minus हो तो उसकी opposite plus यहाँ पर कोई भी sign नहीं है मतलब plus sign होगी तो यहाँ पर put करेंगे minus sign यहाँ पर भी plus sign है plus की opposite minus sign put करेंगे अब x square minus x तो यह x square cancel हो जाएंगे दोनो then 8 plus 8 minus 2x मिलेगा तो सबसे पहले x वाली term लिखेंगे तो यहाँ पर क्या होगा minus 2x प्लस यह मिल गया अब हमें फिर से divided करना होगा पर क्यों? क्योंकि यहाँ पर x वाली term अभी भी है समझना यहाँ पर सिर्फ प्लस 8 हमें मिलता तो हम यहाँ पर ही divided की process स्टॉप कर देते हैं लेकिन अभी भी हमारे पास x की term है तो हम क्या करेंगे फिर से divided का use करेंगे यहाँ पर first term कौन सी है minus 2x है तो वो लिखेंगे minus 2x divisor की first term क्या है x है x लिख देंगे minus 2x divided by x क्या मिलेगा हमें minus 2 minus 2 मिला तो x plus 2 से हमें 2 को किसके साथ multiply करना है minus 2 से तो यहाँ पर minus 2 लिखेंगे अब क्या करेंगे कि x को multiply करेंगे minus 2 से तो x minus 2 क्या होगा minus 2x plus 2 minus 2 2 to the 4 plus minus minus sign तो यहाँ पर लिखेंगे minus 4 अब फिर से sign change करनी है minus की opposite sign plus लिखेंगे यहाँ पर और यहाँ पर भी minus की opposite sign plus put करेंगे अब minus 2x plus 2x दोनों cancel हो जाएंगे यहाँ पर क्या है plus 8 plus 4 तो यहाँ पर plus करेंगे कि 8 plus 4 कितना होगा 12 तो अब यहाँ पर कोई भी term x वाली हमें नहीं मिलती तो यहाँ पर ही हम डिवाइसर की process है डिविजन की वो stop कर देंगे तो अब हम x plus 2 x minus 2 and 12 का यूज करके यहाँ पर value put करेंगे यहाँ पर उपर हमें value कौन से मिली की x minus 2 यह लिख दिया अब यहाँ पर remainder की value लिखेंगे वो हमें मिली 12 तो यहाँ पर लिख देंगे plus 12 उसके divided पर value क्या मिली divisor divisor की value कौन से है x plus 2 तो diviser की value लिखेंगे divided में x plus 2 अगर आपको कोई भी confusion हो तो क्या यादक ना है कि यहाँ पर जो भी divided में value हो वो यहाँ पर divided में लेनी है और जो भी last में यहाँ पर value मिले वो उसके उपर लिख दिया अब हम क्या करेंगे कि integration का form लिखेंगे इसके हिसाब से तो यहाँ पर क्या होगा y is equal to integration x minus 2 plus 12 divided by x plus 2 into dx यह हो गया अब हम integration find करेंगे कि integration x into dx minus integration 2 into dx plus integration 12 divided by x plus 2 into dx तो यहाँ पर अब हम x into dx दिखेंगे 2 constant है 2 common ले लेंगे अंदर हेगा integration 1 into dx plus sign है plus लिखेंगे 12 common ले लेंगे integration 1 upon x plus 2 into dx यह हो गया अब हम integration find करेंगे x है x का integration क्या होगा x square divided by 2 minus है 2 as it is लिख देंगे 1 का integration मिलेगा x plus 12 constant है तो 12 लिख देंगे then 1 upon x plus 2 तो उसका integration होगा log x plus 2 3 का integration हो गया then लिखेंगे plus c तो यह हमें मिला x square plus 8 divided by x plus 2 का integration की x square divided by 2 minus 2 x plus 12 log x plus 2 plus c समद में आया diviser वाला sum कैसे करना है कि जहां तक हमें यहां पे x वाला पड, x वाली term मिलती जाएगी तब तक हम divided की process करते जाएगे लेकिन जहां पे भी हमें x की बीना वाली value मिलेगी कि यहां पे 12 मिला तो यहां पे भी हमने यह process रोग गी कि यहां पे जाएगी